अगर ये मेरी वीडियो कोई मेरा भाई अगर मेरी हेल्प करे, ये वीडियो उस मृदुल के मुंह पे जाके मारना और उसे बताना कि तेरी मां आई थी मेरे घर पे किशमिश देने या तेरा बाप आया था आलू उबालने। अगर एक बाप का है ना, ओपनली चैलेंज दे रहा हूं। देखो मेरे इंस्टाग्राम पे 25 दिसंबर 2019 को इसको मैसेज किया था, इसकी औकात नहीं हुई साले की, इसने मेरे को रिप्लाई करके दिया हो। इसको कम से कम 30 मेल भेजे हैं मैंने, इसने एक भी रिप्लाई नहीं करा। अगर तेरी जी में दम है ना, ओपन चैलेंज कर रहा हूं, यूट्यूब पे ये वीडियो है, इतने लोग इसे देख रहे हैं, तेरी जी में दम है ना, रिप्लाई कर साले। व्हाट्सअप माय यूट्यूब फैमिली, मैं हूं अमन गुलाटी एंड आप देख रहे हैं Aman Gulati fitness. गाइज आज की वीडियो कोई फिटनेस से रिलेटेड बात नहीं करने वाला हूं मैं, ना मैं कोई आपको डाइट बताने वाला हूं, ना कोई मैं आपको एक्सरसाइज बताने वाला हूं। गाइज आज की वीडियो बहुत ही अलग है। गाइज मैं कोई रोस्टर नहीं हूं, मैं किसी की रोस्टिंग नहीं करता हूं, ना मुझे किसी को डिफेम करने का शौक है, ना मैं किसी को बदनाम करना चाहता हूं, ना मैं किसी को कुछ गलत बोलना चाहता हूं। गाइज आप लोग सब जानते हैं, जैसे कि एक हमारे बहुत सीनियर यूट्यूबर हैं जिनका चैनल है we are stupid, Akshay ji, उन्होंने एक कैंपेन चलाया है hashtag shoot shit with confidence, hashtag fraud alert. आप लोगों ने उनकी वीडियो देखी होगी गाइज। गाइज आज मैं बताने वाला हूं कि जो मेरे साथ स्कैम हुआ है वो मैं आप लोगों के तक पहुंचाना चाहता हूं। गाइज ऐसे ऐसे इन्फ्लुएंसर हैं टिकटॉक पर, यूट्यूब पर, चाहे इंस्टाग्राम पर, जो कि गाइज आपको बहुत गलत गलत बताते हैं, पता नहीं क्या क्या, और आप लोग उन्हें फॉलो कर लेते हैं और उन्हें इतना ज्यादा सपोर्ट करते हैं कि वो कहां से कहां पहुंच जाते हैं, और आप उन लोगों को सपोर्ट नहीं करते जो आपको जेन्युइन बात बताते हैं। गाइज बिल्कुल हाँ, आज मैं बात करने वाला हूं mridul madhok की। गाइज मैं अपना स्कैम आपको बताऊंगा, पर उससे पहले मैं आपको बता दूं, mridul madhok एक टिकटॉक पर बहुत ही बड़ा इन्फ्लुएंसर है, इंस्टाग्राम पर उसका है चैनल है, वो भी बहुत बड़ा उसके फॉलोअर है, यूट्यूब पे भी उसका एक अकाउंट है, बहुत सारे फॉलोअर्स उसके साथ जुड़े हैं। गाइज मैं उस बंदे की, मैं कोई रोस्टर नहीं हूं, पहले एक बात मेरी समझ लीजिए, मेरे साथ जो हुआ वो मैं आपको पहुंचाना चाहता हूं, इसके अलावा मेरा और कोई भी मोटिव नहीं है, ठीक है। मैं सिर्फ और सिर्फ अपने चैनल पे फिटनेस, डाइट या फिटनेस से रिलेटेड जो भी टॉपिक होते हैं मैं उनको कवर करता हूं। मेरा काम किसी को डिफेम करना नहीं है, मैं ये दोबारा बोल रहा हूं। बट मैं चुप था अभी तक क्योंकि मेरे पास सपोर्ट नहीं थी, पर अक्षय जी का जो एक कैंपेन चला है, वी आर स्टूपिड जो यूट्यूब पे चैनल है, बहुत सीनियर है हमसे, उनका जो कैंपेन चला है मैं उसको सपोर्ट करते हुए अभी तक मैं चुप था क्योंकि मेरी यूट्यूब पे बहुत छोटी फैमिली थी, पर आप लोगों के सपोर्ट से मैं धीरे धीरे ग्रो कर रहा हूं। तो मैं चाहता हूं ये मेरी बात आपका फर्ज है, अगर आपको ये मेरी बात सही लगे, अगर मैं गलत लगूं तो आप प्लीज डिसलाइक कर दीजिएगा इस चैनल को, अनसब्सक्राइब करिएगा, डिसलाइक के बाद अनसब्सक्राइब करिएगा, कमेंट में गाली लिख के चले जाइएगा और फिर दोबारा इस चैनल पे मत आइएगा। पर अगर आपको ऐसा लगेगा कि मेरी बात बिल्कुल जेन्युइन है और मैं बिल्कुल सही हूं और वो बंदा गलत है, तो प्लीज उसके यूट्यूब चैनल को रिपोर्ट करना, उसके इंस्टाग्राम को रिपोर्ट करना, हर जगह उसको रिपोर्ट करना, ताकि उसे पता चले कि उसने क्या गलती की है। अब बात करते हैं कि उसने करा क्या। गाइज, एक मेरे फ्रेंड हैं, उनसे मेरा कांटेक्ट हुआ, उनका नाम है प्रथम। आप पहले उनकी क्लिप देख लीजिए।
तो आज तुम्हें एक स्टोरी बताता हूँ। What happened two days back, मैं अपना इंस्टाग्राम स्क्रॉल कर रहा था and I had this video of this this big influencer Mridul Madhok. तो मैं मैं वो वीडियो देख रहा था, तो उसमें एक मीम मार्केटिंग कर रहा था, अपनी वेबसाइट को प्रमोट कर रहा था उसके थ्रू, एंड बहुत ही इररिलेवेंट था। So I just had this comment बहुत ऐसा छोटा सा कि अगर मीम मार्केटिंग करनी नहीं आती तो क्यों करते हो लॉल। एंड उस वीडियो पे इसने उस उस जस्ट एक छोटे से कमेंट पे इसने मेरे पे इतनी बड़ी वीडियो बना दी, कह रहे समोसे जैसी नाक है और ऐसे मतलब डी बॉडी शेमिंग और ऐसे ऐसे कर रहे हैं। मैं अब तुम्हें वीडियो दिखाता हूँ।
लड़के का मेरे को मैसेज आया कि भाई मेरी नाक समोसे जैसी मोटी है, इसको पतला कर दो। इस लड़के, अरे एक सेकंड, ये तो मैं ही डर गया भाई, मेरे हाथ में थोड़ा तुम्हारी नाक को पतली करना है, मोटी करना, लंबी करना। बट हाँ, हेयर स्टाइल अगर आप चेंज कर लोगे तो आपके फेस को कॉम्प्लीमेंट कर सकता है हेयर स्टाइल। जैसे अमिताभ बच्चन की ये फोटो देख लो, तुम बोलोगे होठ बड़े लग रहे हैं, नाक बड़ी लग रही है, क्योंकि हेयर स्टाइल डिफरेंट है। सबसे पहले अपने हिसाब से हेयर स्टाइल जानो, आपके सारे फीचर ए वन लगेंगे।
We get over the video, आप लोगों ने वीडियो देख ली होगी। मैंने मैंने आज तक इसे कोई मैसेज नहीं करा कि मेरे को मेरी नोज ऐसी है ऐसी है, बताओ कैसे सही करो, ऐसा कुछ भी। मेरे इंस्टाग्राम पे गया, मेरी पिक्चर उठाई and he started defaming me, like making fun of my face, my nose, basically body shaming. He was doing body shaming and promoting his website products.
Ji guys, guys आप लोगों ने इनकी क्लिप देखी, इस बंदे की गलती क्या थी या इस बंदे ने करा क्या। ये मेरा भाई है, मेरी इनसे कन्वर्सेशन हुई है बहुत अच्छी, इन्होंने भी मेरे को बहुत सपोर्ट दिखाया है इस बारे में। इन्होंने बताया कि इसने उस बंदे की वीडियो पे कमेंट कर दिया कि भाई तुम ऐसी फालतू की बातें मत करा करो। तो इसने गल मतलब गुस्से में उससे, उस प्रथम भाई से गुस्सा हो गया मृदुल, और उसने क्या करा, उसकी बॉडी शेमिंग कर दी कि तुम्हारी नाक तो पकौड़े जैसी है, समोसे जैसी है, ऐसी है वैसी है, फालतू में किसी को डिफेम कर दिया, उसकी बॉडी शेमिंग कर दी। चलो ठीक है, समझ लिया। ऐसे न जाने कितने लोग हैं जिसकी इसने body shaming, defame, photo, video उठा उठा के लोगों को इतना हूतिया बनाया, इतना हूतिया बनाया, और आप लोग अभी तक बनते आ रहे हो। ठीक है, आप लोग अभी तक बनते आ रहे हो, मुझे नहीं समझ आता आप लोगों को क्या दिखता है। जब सुशांत सिंह राजपूत का केस हुआ,
गाइस अभी अभी खबर आ रही है सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड कर ली अपने घर पे। आप देख पा रहे हैं जी, धोनी में जिन्होंने एक्टिंग करी थी उन्होंने सुसाइड कर लिया अपने घर पे। रीजन क्या है इस सुसाइड का वो आपको सीधा पता लगेगा यहाँ पे, यहाँ पे देख पा रहे हो, ये यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन पे मैंने स्टोरी पे डाला है।
इस बंदे ने क्या करा, वीडियो उठा के डाल दी कि अगर आप लोग सुशांत सिंह राजपूत के मर्डर के बारे में जानना चाहते हो कि किसने उसका मर्डर करा, तो मुझे इंस्टाग्राम, टिकटॉक पे फॉलो करो, कमेंट करो, ये करो वो करो।
इसने पहले फॉलोअर गेन कर लिए, उसके बाद क्या करता है बंदा, सॉरी मुझसे माफी, मैं अपोलोजाइज करता हूं, मेरे से गलती होगी। मतलब पहले तुम झूठ, अगर तुझे पता ही था तो जाके सीबीआई को बताता और उसके बाद अपोलोजाइज कर रहा है, जो कि तेरी आंख में शर्म नहीं है, एक बार भी तेरी आंख में शर्म नहीं आएगी कोई बंदा इतना टैलेंटेड एक्टर हमारी इंडस्ट्री से चला गया तो उसके बारे में गलत गलत बोल रहा है सिर्फ और सिर्फ अपने फेक फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए। कैसा आदमी है यार तू। मुझे अब अब गाइस छोड़ो, चलो जिसने जो इसने सबके साथ किया किया, अब बात आती है कि इसने मेरे साथ क्या किया, मेन मुद्दा आता है मेरे साथ इसने क्या किया। तो गाइस सबसे पहले आप ये क्लिप देखिए।
भाई तुम पतलून जैसे पतले ऐसे दिखते हो, देखो यार तुम्हारी अगर ट्रांसफॉर्मेशन की बात करो ना, ये देखो ये पतलून जैसा पतला दिखता था, इसने क्या बॉडी बना ली है भाई, कैसे बनी ये बॉडी, क्या करा इसने सुबह सुबह ना। सबसे पहले एक मेरी बात सुन लो, कोई और प्रॉब्लम है टिकटॉक की मेरी प्रोफाइल पे मेरे बायो में मेरी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है, बता दो मैं वीडियो बना दूंगा। अब इस पे बात करते हैं। सुबह सुबह इसने भिगो के ना किशमिश खाई, उसके बाद बॉइल्ड पोटैटो खाया, उसके बाद शाम को एक गिलास दूध के अंदर साबुदाना खाया। खा के तो देखो भाई हफ्ते के अंदर रिजल्ट मिले।
जी हाँ गाइस, आपने क्लिप देखी, जो इस क्लिप में ये आप वीडियो में देखिए, आपको दिख रहा होगा साइड में, जो ये फोटो आपको दिख रही है ना, ये गाइस मेरी यूट्यूब की फर्स्ट वीडियो है। देख सकते हैं अभी भी चैनल पे है, अभी भी चैनल पे है, जाके देख सकते हैं। जो ये इसने फोटो यूज करी है, जो ये पिक है, ये मेरे यूट्यूब के चैनल का थंबनेल है, मेरे यूट्यूब की फर्स्ट वीडियो का, जिसका टॉपिक था स्किनी टू मस्कुलर ट्रांसफॉर्मेशन, जो कि मैंने अपनी मेहनत से, पतला था मैं, मैंने अपनी मेहनत से अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया। अब ये बंदा क्या बोलता है उस वीडियो में, पहले तो इसने मुझसे कोई परमिशन नहीं ली कि मेरी फोटो इसने यूज कैसे करी है, इसने मेरी फोटो यूज करी और आप साइड में देख सकते हैं कितने व्यूज आए हैं इसको, 4.4 मिलियन व्यूज आप लोगों की वजह से इसकी वीडियो में आए हैं। आप लोग ऐसी चीज को प्रमोट करते हो। गाइस इसने मुझसे कोई परमिशन नहीं ली कि मैं तेरी फोटो यूज कर रहा हूं और इसने झूठ झूठ बोल दिया। अब ये बंदा बोलता क्या है गाइस, सुनिए इसकी बात, जैसे आपने वीडियो में देखा कि सुबह 10 किशमिश खाइए, एक उबला हुआ आलू खाइए, रात को दूध में साबुदाना मिला के खाइए। अब मुझे एक बात बताओ, अगर ये मेरी वीडियो कोई मेरा भाई अगर मेरी हेल्प करे, ये वीडियो उस मृदुल के मुंह पे जाके मारना और उसे बताना कि तेरी मां आई थी मेरे घर पे किशमिश देने या तेरा बाप आया था आलू उबालने। अगर एक बाप का है ना, ओपनली चैलेंज दे रहा हूं। देखो मेरे इंस्टाग्राम पे 25 दिसंबर 2019 को इसको मैसेज किया था, इसकी औकात नहीं हुई साले की, इसने मेरे को रिप्लाई करके दिया हो। इसको कम से कम 30 मेल भेजे हैं मैंने, इसने एक भी रिप्लाई नहीं करा। अगर तेरी जी में दम है ना, ओपन चैलेंज कर रहा हूं, यूट्यूब पे ये वीडियो है, इतने लोग इसे देख रहे हैं, तेरी जी में दम है ना, रिप्लाई कर साले।
भाई मैं किसी को अब्यूज नहीं करना चाहता, पर मेरे अंदर का गुस्सा ऐसा है कि तूने क्यों यूज करा और लोगों को बेवकूफ बना रहा है। आप मुझे एक बात बताओ कि क्या आप मेरी चैनल, मेरे भाई लोग फिटनेस से रिलेटेड भी देखते हैं और मेरे बहुत से ऐसे दोस्त हैं जो देखते हैं जिन्हें अच्छा लगता है फिट रहना। तो गाइज आप मुझे एक बात बताओ, क्या 10 किशमिश, एक आलू और दूध में साबूदाना मिलाने से आप ऐसी ट्रांसफॉर्मेशन अगर कर सकते हो तो हर कोई बंदे के पास बॉडी होती। मेरा कहने का मतलब है कि जो आजकल की यंग जनरेशन है उसको आप भटका क्यों रहे हो, क्यों गुमराह कर रहे हो कि आप ये डाइट लो। वो बच्चे क्या करते हैं, वो इस चीज को फॉलो करते हैं। इस चीज को फॉलो करने के बाद जब आप बोलते हो कि एक हफ्ते में रिजल्ट आ जाएगा, एक महीने में रिजल्ट आएगा, जब उनको रिजल्ट नहीं आता तो वो बेचारे डीमोटिवेट होके वो सब कुछ छोड़ देते हैं, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे हूतिये इन्फ्लुएंसर की वजह से। समझे ना? मैं तुझे मृदुल ओपनली चैलेंज कर रहा हूं, अगर तेरी जी में दम है ना, Aman Gulati fitness नाम से तेरे इंस्टाग्राम पे डीएम करा है और तेरे को मेल आई है अमन गुलाटी के नाम से, औकात है ना तो रिप्लाई करके दिखा। ओपनली चैलेंज कर रहा हूं तेरी, जो तू मुझे अगर रिप्लाई करेगा ना, यूट्यूब पे ही तेरी वीडियो डालूंगा, देखता हूं तेरे में कितना दम है। और मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं ये वीडियो उस तक जरूर पहुंचाना। और गाइस देख लो, ये लोग आप लोगों के सपोर्ट के वजह से ही इतना आगे ग्रो करें। गाइस जो बंदा हकदार है, जो जेन्युइन बात बताता है ना, जो सही बात बोल रहा है कि देखो अगर आपको कुछ भी काम करना है, अगर रातों रात भी आप ये बोलता, इसके पास बंदे के पास ऐसे ऐसे उपाय हैं, आप किसी मरे हुए आदमी को भी इसके पास लेकर आओगे ना और बोलोगे कि भाई, या फोन करके बोलना भाई मेरा कोई आदमी मर गया, तो मैं इस बात को बोल सकता हूं। ये बंदा पता है क्या बोलेगा कि एक काम करो, शीलाजीत लो, अश्वगंधा लो, एक मुर्गे को खिलाओ और वो मुर्गा जब वो शीलाजीत और अश्वगंधा खा लेगा तो वो मुर्गा तुम खा लेना और फिर वो बंदा जिंदा हो जाएगा। इसके पास ऐसे ऐसे हूतिया इलाज है हर चीज के। इसके पास गर्दन तुम्हारी काली है तो ये तुम्हें दो दिन में नींबू रगड़वा के साफ करवा देगा, तुम्हारे पैर काले हैं तो वो भी तुम्हारे चूना रगड़वा के साफ करवा देगा, अगर तुम्हारा चेहरा काला है तो ये उसे भी साफ करवा देगा। इसको कोई लेना देना नहीं है, कोई जेनेटिक्स, कोई बॉडी से, कोई फॉर्मूला, कुछ भी इसे किसी बात से भी लेना देना नहीं है। इसके पास हर चीज का सॉल्यूशन है। चार चार रिंग लाइट अपने यहां लगा देता है, पांचवी अपने सर पे लगा देता है और फिर दिखाता है फिल्टर लगाकर कि मेरा फेस इतना ग्लो कर रहा है, तुम्हें ये ग्लो करना है, मैं गंजा हो गया हूं, मेरे सर पे बाल नहीं है, देखो मैं दो दिन में कैसे बाल लाता हूं। और आप लोग सब इसकी बात का विश्वास करके इसको फॉलो करते हो, इसको सपोर्ट करते हो, इसको लाइक करते हो और ये लोग ग्रो करते हैं। आप भले ही मुझे फॉलो मत करो, मुझे लाइक मत करो, मुझे कोई परवाह नहीं है। मैं सिर्फ और सिर्फ अपनी जेन्युइन ऑडियंस चाहता हूं जो कि दिल से फॉलो करे। मुझे ऐसी ऑडियंस नहीं चाहिए कि जो आज है मेरे साथ और वो कल नहीं है। जो लोग मुझे जेन्युइनली प्यार करते हैं वो जब से मेरा चैनल बना है वो तब से अभी तक मेरे साथ हैं और वो खड़े हुए हैं मेरे साथ। पर गाइस मैं आज आपसे फिर रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि प्लीज इसको रिपोर्ट करो यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, और इसकी हर एक पोस्ट में hashtag shoot shit with confidence, hashtag fraud alert ये डालें आप, आपको दिख रहा होगा। ये इसकी हर पोस्ट में, हर इंस्टाग्राम पे, हर वीडियो की फोटो, हर यूट्यूब की वीडियो पे डालें ताकि इसकी आंखें खुले और इसे रिपोर्ट करेगा। इस मैं ये चाहता हूं आपसे, क्योंकि जो स्कैम इसने मेरे साथ किया, मुझे इस बात से कोई परवाह नहीं है कि इसने मेरी फोटो यूज करी, मैं इसको इग्नोर कर दूंगा, पर ये जो आजकल की जनरेशन के साथ खेल रहा है वो मैं इग्नोर नहीं कर सकता गाइस, क्योंकि बच्चे डिमोटिवेट होते हैं। मैं नहीं चाहता, फिटनेस एक बहुत अच्छी लाइन है, आप अपने आप को पूरा हेल्दी रखें। आप अगर आप 15 साल के भी हैं, आप 50 साल 60 साल तक अपने आप को हेल्दी रख सकते हैं और आप बहुत अच्छे से लाइफ जी सकते हैं। पर मैं नहीं चाहता कि वो लड़के एक महीने ऐसे ऐसे हूतिया इन्फ्लुएंसर की बात सुन के वर्कआउट करना छोड़ दें या उनको रिजल्ट ना आए। तो गाइज जो लोग जेन्युइन हैं उन्हें फॉलो करें, ऐसे ऐसे लोगों को प्लीज फॉलो ना करें जो आपका माइंड भटका देते हैं, माइंड डाइवर्ट कर देते हैं, ब्रेन वॉश करते हैं आपका। तो प्लीज मेरा सिर्फ और सिर्फ इतना ही कहना है गाइज, और मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं कह सकता क्योंकि मैं आपको पहले ही बोल दिया कि मैं कोई रोस्टिंग वीडियो नहीं बनाता, ना मुझे इस चीज की नॉलेज है गाइज। मैं कोई कॉमेडी नहीं करता हूं, ना मुझे कुछ कॉमेडी करने आती है, मैं सिंपल सा बंदा हूं, अपनी हेल्थ और फिटनेस से रिलेटेड ही बात करता हूं। जब आज सर से ऊपर पानी चला गया तब जाके मैंने आपको ये बात बताई है, क्योंकि मेरे कॉन्टेक्ट में मेरा भाई प्रथम आया था, उसने मुझे बताया कि ऐसी ऐसी बात है, अगर तुम्हारे साथ भी ये स्कैम जो तुमने मुझे बताया था हुआ है, तुम भी इसे शेयर करो ताकि लोग जागरूक हों, लोग अवेयर हों कि ऐसे ऐसे लोगों को फॉलो ना करें और इनको रिपोर्ट करें ताकि इनकी अकल ठिकाने। आप लोग ही इन लोगों को फॉलो कर रहे हो गाइज, मैं अगेन अगेन बोल रहा हूं। फिलहाल गाइज आप जितना आपको सही लगे वो करिएगा। अगर आपको मेरी बात सही लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें, और अगर आपको लगता है कि मैं गलत हूं तो आप डिसलाइक कर सकते हैं, दोनों बटन आपके सामने हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो गाइज ये थी सिर्फ मेरी वीडियो में पहली एक, सॉरी गाइज ये पहली एक ऐसी वीडियो थी जिसमें मैंने किसी बंदे के बारे में डिस्कस करा है जो कि मैं करना नहीं चाहता था। आगे से आपको इस चैनल पे फिटनेस से रिलेटेड ही वीडियो मिलेगी, तो इस चैनल को देखते रहिए। अगर आपको मेरी वीडियो फिटनेस से रिलेटेड पसंद आती है तो मेक श्योर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो गाइज कृपया करके अच्छा खाएं, घर पे रहें, स्वस्थ रहें, हाथ धोएं, सैनिटाइज करें हमेशा, और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then eat healthy, stay fit.